Hello friends, this is Dr. Sachin Goswami and I welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. दोस्तों, आज जैसे कि आप जानते हैं, मैंने आपको बताया था कि आज से हम जो PGT के हमारे इंडियन राइटर्स हैं वो स्टार्ट करने वाले हैं। अब इससे पहले मैंने आपको वो राइटर्स आपको पढ़ाए जो कि TGT में इंक्लूडेड थे, उन राइटर्स को आपको पढ़ाया गया और वो अभी भी कंटिन्यू हैं। तो जो TGT के राइटर्स हैं वो आपको अलग वीडियोस में मिलते रहेंगे, PGT का आपका सेपरेट चलता रहेगा अलग से। तो दोनों ही तैयारी आपकी पूरी तरह से चलती रहेगी दोस्तों। अब एक बात मैं कहना चाहता हूं कि मेरे कुछ साथी जो हैं, हो सकता है उनको थोड़ी बहुत नाराज़गी भी हो इस बात को लेकर कि सर आपने कहते कहते बहुत टाइम लगा दिया और अब जाकर ये राइटर्स स्टार्ट हुए हैं। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना कि देर आए पर दुरुस्त आए, वो हकीकत है कि ये जो डायरेक्शन होती है ना, जो आगे बढ़ने वाली दिशा होती है दोस्तों, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ना कि उसके कि आप फास्ट भाग रहे हैं, आप स्पीड में भाग रहे हैं, लेकिन आपको यही नहीं पता कि मेरा रास्ता किधर है, मुझे जाना किधर है, आपको यही नहीं पता, तो ऐसे भागने से कोई फ़ायदा नहीं है। दुनिया भागती है दोस्तों, और बहुत से कोचिंग वाले भी भाग रहे हैं। मुझसे यहाँ पर कहा किसी ने कि सर उन्होंने तो तेरह राइटर्स करा दिए, उन्होंने चौदह राइटर्स करा दिए और अभी आपने तो दो या तीन ही कराए हैं। तो लेकिन आप मेरे दो तीन और उनके तेरह चौदह कंपैरिजन कर लेना कि किस तरह से कराए गए हैं। ये आपको भी मालूम है कि मेहनत में कोई कमी नहीं रहती है, पूरी तत्परता के साथ आपको पढ़ाया जाता है, एक एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर कराया जाता है और पूरे डीप में जाकर मैं आपको तैयारी कराता हूं। तो दोस्तों वही चीज़ है, उसी चीज़ को हमें जो है कंटिन्यू रखना है। लेकिन अब एक बात मैं आपको कह देता हूं कि स्पीड भी होगी, स्ट्रेटेजी भी होगी और उसी तरह से हम आगे बढ़ेंगे, चीज़ों को पूरा समझाते हुए अच्छी तरह से। और अब आप देखिए कि किस प्रकार से मैंने आपसे क्या कहा था। मैंने आपसे ये कहा था कि एक बार मुझे उस पड़ाव तक आने दीजिए, अभी आप ये राइटर्स पढ़िए, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं आपका सारा कोर्स भी कंप्लीट होगा और स्ट्रेटेजी के साथ कंप्लीट होगा और अच्छी तरह से आप तैयार करें, कर, कर पाएंगे। तो दोस्तों अब उन गिले शिकवों को भूल जाइए और केवल और केवल पढ़ाई में लग जाइए और अच्छी तरह से स्टडी कीजिए। तो आज इसी बात के साथ हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। PGT के नए राइटर के साथ हम इस क्लास को स्टार्ट करेंगे। और दोस्तों हमारा जो आज का जो राइटर है वो है MULK RAJ ANAND। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं MULK RAJ ANAND से, one of the most famous Indian English writer. इनको हम एंग्लो इंडियन राइटर के रूप में जानते हैं MULK RAJ ANAND को। तो आज इन्हीं को हम स्टार्ट करेंगे। दोस्तों ये जो MULK RAJ ANAND है, MULK RAJ ANAND की बात करें तो ये किस प्रकार के राइटर हैं।
ये राइटर हैं सोशल जो हमारा कॉन्सेप्शन होता है, समाज होता है, सोसाइटी की रूट से जुड़े हुए राइटर हैं। कहने का मतलब रियलिस्टिक पिक्चर ऑफ सोसाइटी। इनके वर्क में सबसे बड़ी पॉइंट हमें क्या देखने को मिलेगा? Realistic, realistic picture of society. समाज की एक वास्तविक पिक्चर हमें देखने को मिलेगी। अब समाज की वास्तविक पिक्चर किस प्रकार की वास्तविक पिक्चर को देखने को मिलेगी, क्योंकि रियलिज्म की बात हम करें तो इनकी रियलिस्टिक अप्रोच क्या है, इनका रियलिज्म क्या है। तो दोस्तों इनका रियलिज्म है रियलिस्टिक इश्यूज ऑफ सोसाइटी। जो समाज के वास्तविक मुद्दे हैं वही इनका इशू है। समाज के वास्तविक मुद्दे, अब समाज में कौन सी परेशानियां हैं? समाज में जो आपने देखा होगा चाइल्ड लेबर की प्रॉब्लम है, समाज में अनटचेबिलिटी वाली प्रॉब्लम है, समाज में जो पुअर सोसाइटी है उसके एक्सप्लोइटेशन की प्रॉब्लम है, समाज में प्रॉब्लम है फीमेल, जो वुमेन एक्सप्लोइटेशन है उसकी प्रॉब्लम है, और समाज में प्रॉब्लम है अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम है। तो ये सारी की सारी जो प्रॉब्लम्स हैं, सारे इश्यूज हैं, इस प्रकार के इश्यूज हमें देखने को मिलते हैं कहां पर? MULK RAJ ANAND के वर्क्स में। Whether you talk about fiction side और शॉर्ट स्टोरी, एक चीज ध्यान रखना, यह भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि MULK RAJ ANAND जो है वो जो वर्क लिखते हैं वो टू फेजेस में बटे हुए हैं। वो कौन-कौन से फील्ड में एक्सपर्ट माने जाते हैं? तो दोस्तों एक तो नॉवल के फील्ड में, याद रखना MULK RAJ ANAND को एक तो नॉवल के फील्ड में कंसीडर किया जाता है, और दूसरा इनको शॉर्ट स्टोरी राइटर क्या माना जाता है? शॉर्ट स्टोरी राइटर। याद रख लेना दोस्तों, शॉर्ट स्टोरी राइटर है ये, फेमस शॉर्ट स्टोरी राइटर के रूप में MULK RAJ ANAND को जाना जाता है। इसके साथ-साथ MULK RAJ ANAND जो है वो क्या है? वो एक नॉवलिस्ट है, बहुत अच्छे खासे इनको नॉवलिस्ट हम कहेंगे। और दोस्तों ये जो, अ, किस कैटेगरी में आते हैं? ये आते हैं Indo Anglian, Indo Anglian fiction ये लिखते हैं। कैसे इंडो एंग्लियन फिक्शन लिखते हैं? इंडो एंग्लियन ये राइटर हैं जो MULK RAJ ANAND है। और MULK RAJ ANAND के जो इश्यूज हैं वो क्या है? रियलिस्टिक इश्यूज ऑफ सोसाइटी है। अब इन रियलिस्टिक इश्यूज में सबसे पहले मैंने आपको बताया कि समाज में जो एक्सप्लोइटेशन हो रहा है, समाज में जो एक तरह की बुराइयां पनप रही हैं, उनको लेकर ये बहुत ज्यादा अवेयर थे। तो कुल मिलाकर सोशल इविल्स, जो समाज की बुराई होती हैं, सोशल इविल्स जो होती हैं, उनको ये अपने वर्क में दर्शाते हैं। MULK RAJ ANAND के वर्क्स में हमें क्या देखने को मिलता है दोस्तों? MULK RAJ ANAND के वर्क में हमें देखने को मिलता है सोशल इविल, इविल्स। और इसके अलावा जो कास्टिसिज्म समाज में फैला हुआ है, जो एक जातिवाद होता है, जिसको MULK RAJ ANAND ने देखा कि समाज में किस प्रकार से वो फैला हुआ है, तो उस पर भी अपने नॉवेल्स के माध्यम से उन्होंने आवाज उठाई। और दोस्तों इस बात को देखा जाए तो MULK RAJ ANAND का अनटचेबल, अगर जो आपने पढ़ा हो कभी untouchable the story of Bakha Rakha Lakha Sohini, तो उसमें किस प्रकार से समाज के इस मुद्दे को दर्शाया गया है कि किस प्रकार से समाज में ये जो छुआछूत की एक बीमारी ही कह सकते हैं इसको, वो लोगों में वो सोच, गंदी सोच पनप रही थी, तो उसको उन्होंने अपने फिक्शन में दर्शाया और समाज में इसके खिलाफ एक आवाज भी उठाई। और महात्मा गांधी का रोल भी उसमें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस उपन्यास में जो हम अनटचेबल की बात करते हैं। तो दोस्तों एक चीज फिर से समझिए, MULK RAJ ANAND दो फील्ड में जाने जाते हैं, एक तो नॉवल और एक स्टोरी राइटर। ये इनके दो मेजर फील्ड हैं, ध्यान रख लेना। Two major field of MULK RAJ ANAND जो है वो कौन-कौन से हैं, एक तो नॉवल है और एक स्टोरी राइटर है। दूसरा ये इंडो एंग्लियन कम्युनिटी के राइटर हैं। तीसरा रियलिस्टिक पिक्चर ऑफ सोसाइटी को दर्शाते हैं। फिर चौथा रियलिस्टिक इश्यूज ऑफ सोसाइटी होते हैं और उनमें भी क्या होता है, सोशल इविल्स ऑफ सोसाइटी, जो समाज की सोशल इविल्स होती हैं उनको ये दर्शाते हैं। समाज की क्या चीज, समाज की सोशल इविल्स को ये दर्शाते हैं। दोस्तों एक चीज और कि ये जो MULK RAJ ANAND हैं इनके कंटेम्परेरीज में ट्राइपोल माना जाता था। ट्रिपोल ये राइटर्स थे, तीन मतलब तीन ऐसे राइटर्स जिनको, जिन्होंने इस प्रकार के कॉन्सेप्शंस को दर्शाया, इस चीजों को दर्शाया। अब वो तीन कौन कौन से थे, एक तो आर के नारायण आ जाते, सॉरी एक तो हमारे ये MULK RAJ ANAND को हम सबसे पहले लाएंगे, एक तो हमारे MULK RAJ ANAND आ जाते हैं, फिर उसके बाद अहमद अली आते हैं, ठीक है ना, MULK RAJ ANAND आ गए, अहमद अली आ गए, और इसके अलावा जो तीसरे हैं वो है राजा राव। MULK RAJ ANAND, अहमद अली, राजा राव। लेकिन अब ये इस ट्राइपोल में हम अगर जो एक व्यक्ति को और ऐड कर दें तो भी वो गलत नहीं होगा, क्योंकि आर के नारायण भी इसी कैटेगरी में आते हैं। आर के नारायण, आर के नारायण जिनको आप मालगुडी के लिए, जिनको गाइड के लिए आप जानते हैं, तो दोस्तों आर के नारायण हम कहें, MULK RAJ ANAND, अहमद अली और राजा राव। मेन ट्रिपोल तो ये है कि MULK RAJ ANAND, अहमद अली और राजा राव। इसके साथ साथ ये चार मेजर राइटर्स माने जाते हैं जो इस आपके इनके कंटेम्प्रेरीज माने जाते हैं, और स्पेशली उन्हीं मुद्दों को लेकर, सोशल, अ, सोसाइटी को लेकर, ट्रेडिशंस को लेकर, हमारी ट्रेडिशनल वैल्यूज़ को लेकर, हमारी कल्चर को लेकर इन्होंने वर्क लिखे हैं, whether R K Narayana, MULK RAJ ANAND, Ahmad Ali and Raja Rao. तो दोस्तों ये मैंने आपको बताया कि इनके वर्क में आपको क्या देखने को मिलेगा। इनके वर्क में आपको एक ऐसी पिक्चर देखने को मिलेगी मतलब जो समाज के मुद्दों से जुड़ी होगी, और समाज में भी कैसे मुद्दे जो गंभीर इश्यूज होते हैं, समाज के बहुत ज्यादा गंभीर मुद्दों को ये अपने वर्क में दर्शाते हैं जो MULK RAJ ANAND है। तो MULK RAJ ANAND की दोस्तों अगर जो हम बात करें, इतना तो आई होप कि आपके क्लियर हो गया होगा कि ये इंडो एंग्लियन कम्युनिटी में है, रियलिस्टिक पिक्चर ऑफ सोसाइटी को दर्शाते हैं, short story writer as well as novel, novelist हैं। इसके साथ साथ रियलिस्टिक इशू सोसाइटी में सोशल इविल्स को जगह देते हैं, और उसमें जो आर के नारायण, MULK RAJ ANAND, अहमद अली और राजा राव, ये मेन जो है हमारे नॉवलिस्ट माने जाते हैं, इनको कंसीडर किया जाता है। अब हम बात करते हैं MULK RAJ ANAND का जन्म कब हुआ था। जो MULK RAJ ANAND थे दोस्तों, MULK RAJ ANAND की अगर जो हम बात करें तो इनका जन्म हुआ था 19 दिसंबर को, याद रखना 19 दिसंबर 1905 में। कब हुआ था? 19 दिसंबर 1905 में पेशावर में इनका जन्म हुआ था। कहां हुआ था? पेशावर में। और अब वो जो पेशावर जगह है वो अब इंडिया में तो है नहीं, अब वो पाकिस्तान में है। Now it is in Pakistan, क्योंकि बिफोर फ्रीडम इनका जन्म हुआ था। नाइन, ये, अ, जो इनका जन्म हुआ था दोस्तों, मैं गलत बोल गया, twelve December, twelve December is the right accurate date कि ट्वेल्थ दिसंबर में इनका जन्म हुआ था। बर्थ कब हुआ था? ट्वेल्थ दिसंबर को हुआ था MULK RAJ ANAND का। और कहां पर हुआ था? ये पेशावर में हुआ था 1905 में। तो दोस्तों इतना आई होप कि आपके समझ में आया होगा कि MULK RAJ ANAND जो है इनका जन्म कब हुआ? ट्वेल्थ दिसंबर में हुआ, 1905 में हुआ और पेशावर में हुआ। तो इतना याद रखना, ट्वेल्थ दिसंबर 1905 पेशावर। कहां हुआ? पेशावर में हुआ, ट्वेल्थ दिसंबर 1905 पेशावर में। याद रख लेना, 12 दिसंबर 1905 पेशावर में इनका जन्म हुआ, ठीक है ना। ट्वेल्थ दिसंबर 1905 में पेशावर में जन, जग, जन्म हुआ था इनका। और ये जो जगह है पेशावर दोस्तों, ये अब कहां है? Now it is in Pakistan. अब ये जगह पाकिस्तान में है, ठीक है ना। पेशावर जो जगह है कहां पर है? पाकिस्तान में है। तो 12 दिसंबर 1905 में पेशावर में इनका जन्म हुआ था, जो कि अब कहां पर है? ये अब जगह पेशावर में है। और दोस्तों अगर जो हम इनकी फैमिली की बात करें, फैमिली बैकग्राउंड की बात करें, तो ये क्षत्रिय फैमिली से आते थे। इतना याद रख लेना कि MULK RAJ ANAND की जो फैमिली थी वो कौन से, मतलब कौन से परिवार से आते थे, किस परिवार से आते थे, ब्राह्मण से आते थे या फिर किसी अदर कास्ट से आते थे। दोस्तों आपको याद रखना है कि ये क्षत्रिय फैमिली से आते थे। कहां से आते थे? क्षत्रिय फैमिली से आते थे। अब इनके फादर की बात करें तो इनके फादर का नाम था दोस्तों लालचंद।
MULK RAJ ANAND के फादर कौन थे? इनके फादर का नाम था लालचंद। और जो इनकी मदर थी दोस्तों, मदर का नाम था ईश्वर कौर। लालचंद की बात करें तो लालचंद कौन थे? लालचंद एक क्लर्क थे जो ब्रिटिश आर्मी थी दोस्तों उस समय, ब्रिटिश इंडियन आर्मी, जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी थी उसमें ये क्लर्क हुआ करते थे। He was the clerk in British Indian army. जो लालचंद थे, लालचंद क्या करते थे? Lalchand was the clerk in British Indian army. दोस्तों अगर जो समझाया हुआ समझ में आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और सबसे बड़ी बात कि अब अपना जो है ना माइंड बिल्कुल सेट करके बैठना, अब कोई भी टेंशन तनाव ना लें, वो मुझ पर छोड़ दें। और आपने छोड़ा भी है, भरोसा भी किया है, तो आपके भरोसे को कैसे मैं मिटने दे सकता हूं। मैंने आपसे स्टार्टिंग में कहा था कि आपके भरोसे, आपके ट्रस्ट को मिटने नहीं दूंगा और सफलता दिलाना मेरा उद्देश्य है, सफलता पाना आपका उद्देश्य है। तो दोनों मिलकर इस सपने को पूरा जरूर करेंगे। तो बात हम करते हैं कि MULK RAJ ANAND जो है 12 दिसंबर 1905 पेशावर में इनका जन्म हुआ और ये जगह इस समय कहाँ है? पाकिस्तान में है। इनके फादर का नाम मैंने आपको बताया लालचंद इनके फादर का नाम था। और इनकी मदर का नाम क्या था दोस्तों? इनकी मदर का नाम था ईश्वर कौर। क्या नाम था इनकी मदर का? ईश्वर कौर इनकी मदर का नाम था। और फादर का नाम क्या था? फादर का नाम इनके लालचंद था। अब लालचंद क्या करते थे दोस्तों? जो लालचंद थे, इनके फादर जो थे, मैंने आपको बताया कि वो ब्रिटिश आर्मी में, जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी हम कहेंगे, ब्रिटिश इंडियन आर्मी में क्या थे? ब्रिटिश इंडियन आर्मी में इनकी क्लर्क की पोस्ट थी। किसकी पोस्ट थी? क्लर्क की पोस्ट पर यह काम किया करते थे। और अगर जो हम बात करें इनकी मां की, ईश्वर कौर की, तो एक रिलीजियस लेडी थी। ईश्वर कौर कैसी लेडी थी? रिलीजियस लेडी थी। इनकी क्लर्क की पोस्ट थी। किसमें पोस्ट थी? जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी थी वहां पर इनकी क्लर्क की पोस्ट थी। अब हम बात कर लेते हैं इनकी एजुकेशन की। दोस्तों MULK RAJ ANAND की अगर जो हम एजुकेशन की बात करें तो इन्होंने खालसा कॉलेज अमृतसर से, ठीक है ना, खालसा कॉलेज अमृतसर से इनकी स्टडी हुई थी। कहां से स्टडी हुई थी? सबसे पहले जो अगर हम कॉलेज स्टडी की बात करते हैं तो खालसा कॉलेज अमृतसर से पढ़े हुए थे। याद रख लेना, one of the most important question है दोस्तों कि कहां से इनकी स्टडी हुई थी। Then your answer will be Khalsa college Amritsar. कहां से MULK RAJ ANAND पढ़े थे? तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा खालसा कॉलेज अमृतसर। खालसा कॉलेज अमृतसर से MULK RAJ ANAND ने अपनी स्टडी की थी। और इसके बाद ये फिर यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में इन्होंने स्टडी की। पहले खालसा कॉलेज अमृतसर में पढ़े, फिर यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब से इन्होंने स्टडी की, जहां पर इन्होंने ग्रेजुएशन की डिग्री भी ली। And he took the graduation degree in 1924। कब ली ग्रेजुएशन की डिग्री? 1924 में इन्होंने ग्रेजुएशन की डिग्री ली। और कहां से इन्होंने डिग्री ली अपनी? पंजाब यूनिवर्सिटी से इन्होंने ग्रेजुएशन की डिग्री ली थी। अब इसके बाद दोस्तों फर्दर स्टडी के लिए ये आगे भी गए और कहां गए? ये लंदन में गए और वहां पर इनको जो है स्कॉलरशिप भी अर्न करी, इन्होंने पीएचडी भी वहां पर की, ठीक है ना। जो तो ये जो MULK RAJ ANAND थे तो इनको पीएचडी अवार्ड हो गई and he was called doctor MULK RAJ ANAND, और इनको कहा गया डॉक्टर MULK RAJ ANAND क्योंकि इन्होंने जो पीएचडी की थी और वो लंदन से इन्होंने पीएचडी की थी। और इसके अलावा दोस्तों ये जो इन्होंने पीएचडी की थी वो एक क्वेश्चन और आ जाता है कि किसके अंडर में की थी, तो आपका आंसर होगा जी डेविस के हिक्स के अंडर में इन्होंने पीएचडी की थी, ठीक है ना, डेविस हिक्स के अंडर में इन्होंने पीएचडी की थी। अब ये जो MULK RAJ ANAND है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि MULK RAJ ANAND किसके बारे में लिखते हैं, इंडियन सोसाइटी के बारे में लिखते हैं, रियलिस्टिक इश्यूज के बारे में लिखते हैं, ट्रेडिशंस के बारे में लिखते हैं और स्पेशली सोशल इविल्स, जो सामाजिक बुराइयां पनप रही हैं उनके बारे में लिखते हैं। और इनका जो सबसे मोस्ट फेमस वर्क हम कहेंगे वो है अनटचेबल, याद रखना अनटचेबल। ये जो अनटचेबल इनका वर्क है, ये उपन्यास है दोस्तों, एक फिक्शन है और किस चीज को दर्शाता है, समाज में जो ये छुआछूत की जो, अ, एक मतलब लोगों के बीच में ये बात पनप रही थी छुआछूत वाली, और कास्टिसिज्म को लेकर जो एक जातिवाद को दर्शाता है, ये अनटचेबल उसी बात को दर्शाता है कि एक discrimination in the society on the basis of caste system, जो कास्ट सिस्टम के आधार पर, इसमें ध्यान रख लेना कि इसका थीम भी यही है, discrimination in the society on the basis of casteism, on the basis of caste system. This is the theme of this novel Untouchable. ये अनटचेबल की थीम है। और क्या थीम है, ये थीम है दोस्तों, ये, अ, जो कास्टिसिज्म है, समाज में जो जातिवाद है उसको ये दर्शाता है, जो अनटचेबल है। अब अनटचेबल ये जो नॉवेल है दोस्तों, ये 1935 में पब्लिश हुआ। 1935 कब पब्लिश हुआ ये? 1935 में पब्लिश हुआ। और एक चीज और ध्यान रख लेना, एक क्वेश्चन और आ जाता है कि किसके एफर्ट से पब्लिश हुआ, किसके एफर्ट से ये पब्लिश हुआ, तो ई एम फॉरेस्टर के एफर्ट से ये पब्लिश हुआ था। ई एम फॉरेस्टर के एफर्ट से पब्लिश हुआ अनटचेबल। और अनटचेबल जो है वो 1935, 1935 में ये पब्लिश हुआ था, ई एम फॉरेस्टर के, अ, एफर्ट से पब्लिश हुआ। अनटचेबल जो ये नॉवेल है ये डिस्क्रिमिनेशन इन दी सोसाइटी को दर्शाता है on the basis of casteism, on the basis of caste system. जो कास्ट सिस्टम है उसके आधार पर जो समाज में भेदभाव पनप रहा था उसको ये दर्शाता है, उस चीज को दर्शाता है। अब दोस्तों ये जो समाज में भेदभाव था उसके प्रति ये आवाज कैसे उठाई गई और क्या चीज उन्होंने दर्शाई, उन्होंने इसमें दर्शाया कि किस प्रकार से एक परिवार है और एक कैसा परिवार, स्वीपर फैमिली। तो एक स्वीपर फैमिली और जिसमें फादर है और दो भाई हैं। इसमें जो स्टोरी है ये लाखा, बाखा और सोहिनी एंड पंडित कालीनाथ की मेन स्टोरी हम इसको कह सकते हैं। जो ये अनटचेबल नॉवेल है दोस्तों, अनटचेबल नॉवेल की बात करें तो ये किसको दर्शाता है? ये एक ऐसे परिवार को दर्शाता है जिसने समाज में यातनाओं का सामना किया, समाज में बहुत ज्यादा परेशानियां देखी, और इसका जो हीरो है दोस्तों वो बनता है, वो है बाखा। बाखा इसका हीरो है, सोहिनी उसकी बहन है। और इस मैं थोड़ा सा एक एपिसोड बताता हूं क्योंकि पंडित कालीनाथ से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन अक्सर आ जाता है, नेट में भी पूछा गया है कि पंडित कालीनाथ ने, पंडित कालीनाथ ने किसको मोलेस्ट करने की कोशिश की थी? पंडित कालीनाथ ने किसको मोलेस्ट करने की कोशिश की थी? ये क्वेश्चन आ जाता है कि Pandit Kalinath tried to molest, Pandit Kalinath tried to molest dash in the novel dash. ये क्वेश्चन बनता है कि पंडित कालीनाथ ने मोलेस्ट करने की कोशिश की, किसको मोलेस्ट करने की कोशिश की और किस नॉवल में की? तो आपका आंसर क्या होगा? Pandit Kalinath tried to molest Sohini, sister of Bakha. तो ये पंडित कालीनाथ ने सोहिनी को मोलेस्ट करने की कोशिश की थी, किस फिक्शन में की थी? ये आपका आंसर होगा अनटचेबल में। अनटचेबल में उन्होंने कोशिश की थी। अब दोस्तों किस प्रकार से कोशिश की? अब क्या हुआ था, जब सोहिनी क्या थी, सोहिनी कुएं पर पानी भरने जाती थी तो वहां पर जो लोअर क्लास पीपल थे उनको अलाउ नहीं था वहां पर जाना, पानी को भरना, वहां पर उनको अलाउ नहीं करते थे। तो जो ये पंडित होता था ये क्या करता था, ये वहां पर पानी निकालता था और इन लोगों को जो है ना दूर से उसमें फेंक देता था उसके पानी को। अब ये जो पंडित है ये एक दिन सोहिनी से कहता है कि देखो बात तो यहीं पर अजीब हो जाती है, जब वो सोहिनी को अपने पास बुलाता है और सोहिनी से उससे कहता है कि वो उससे मंदिर में मिलने के लिए बोलता है, उसकी सफाई के लिए बोलता है। अब सोहिनी को इस बात पर बड़ा आश्चर्य होता है कि वैसे तो ये भेदभाव दर्शाते हैं, डिस्क्रिमिनेशन शो करते हैं, और ये मुझसे ऐसा क्यों कर रहे हैं। अब इसी बीच में जब सोहिनी वहां पर पहुंचती है तो ये जो पंडित कालीनाथ है, ही ट्राइड टू मोलेस्ट सोहिनी, ये सोहिनी को मोलेस्ट करने की कोशिश करता है, सोहिनी को मोलेस्ट करने की कोशिश करता है। सोहिनी बेचारी बहुत परेशान है। अब वहां पर वो जब वो चिल्लाती है तो वो भगकर आ जाती है, लेकिन कोई भी उसकी बात पर वो नहीं करता। और दूसरी बात ये कि जब वो अपने भाई बाखा को ये बात बताती है तो वो उससे क्या कहते हैं, पंडित कालीनाथ से बदला लेने की सोचता है, लेकिन बाखा के फादर उससे साफ-साफ कह देते हैं कि बेटा कोई बदला नहीं लेना, क्योंकि हमारी लाइफ में तो यही है, हमें दूसरों की गंदगी उठानी लिखी है और हम उठाएंगे। और, और दूसरी बात ये कि ये जो सब कुछ हुआ है, कोई भी हम पर ट्रस्ट नहीं करने वाला, पंडित की को सब मानते हैं, उसकी बातों को सब मानते हैं, तो कोई भी हमारी बातों पर विश्वास नहीं करेगा, तो बस हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो यहां पर उसका दिल जो है वो बहुत ज़्यादा मेल्ट हो जाता है, परेशान हो जाता है कि मतलब मैं समाज में मतलब इतना शोषण हो रहा है, मेरी बहन के साथ ये करने की कोशिश की गई, लेकिन उसके बाद भी मैं कोई आवाज़ ना उठा सका। तो दोस्तों यही तो है सोशल इविल, यही तो है समाज की बुराई। ऐसी बुराइयां इसमें दर्शाई गई हैं अनटचेबल में। और एक अंतर हमें इसके अलावा इसमें एक पिक्चर वो भी दी हुई है कि जब जो एक कर्नल हचिनसन इसमें एक किरदार है और वो क्या करते हैं, वो कोशिश करते हैं कि इसको कन्वर्ट करने की, मतलब क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने की जो बाखा को। और इसके साथ साथ लेकिन लास्ट में जब हम आते हैं तो लास्ट में गांधी जी की स्पीच आती है, गांधी जी की स्पीच आती है और तो उसमें जो कहानी का प्रोटागोनिस्ट है वो भी जाने की बाखा मतलब वो भी वहां पर जाता है, लेकिन देखता है कि जब भीड़ है, भीड़ में सभी लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं, तो वो सोचता है कि यहां पर ये अछूतपना कहाँ चला गया, कहाँ दूर हो, मतलब ये लोग अब नहीं देख रहे कि हम कौन कौन क्या क्या हैं, लेकिन फिर भी वो गांधी जी को सुनने के लिए वो वहां पर गया है, गांधी जी को सुनता है, गांधी जी बहुत सारी बातें कहते हैं, लेकिन इसी बीच में एक क्वेश्चन जो आपका आ सकता है, ऐसी बात भी गांधी जी आपके लिए छोड़ गए। तो गांधी जी ने क्या कहा उस समय? गांधी जी उसमें यह कहते हैं कि मेरे भाइयों, जिनको आप अछूत समझ रहे हैं, अनटचेबल्स कह रहे हैं, कोई भी अछूत नहीं है। अछूत नाम की तो कोई चीज होती ही नहीं है, कोई भी अनटचेबिलिटी, अछूत नाम की कोई चीज नहीं होती है, क्योंकि हम सभी को भगवान ने क्या किया है, हम सभी को भगवान ने एक जैसा शरीर दिया है, हमारे जो पार्ट्स हैं वो भी एक जैसे बनाए हैं, तो अनटचेबिलिटी तो आती ही नहीं है और कोई भी अछूत नहीं है, बल्कि जिनको आप अछूत कहते हैं वो भाई बहन हैं, ठीक है ना, वो हमारे भाई बहन हैं, जिनको किस किस नाम से जाना गया है, जिनको अछूत कहा गया है, क्योंकि अछूत तो कोई है ही नहीं। वो इस बात को कहते हैं कि कोई भी अछूत नहीं है, ये सब क्योंकि भगवान ने एक रूप हमें दिया है, एक तरह से हमें बनाया है, और सभी क्या हैं, सभी हैं। वो एक चीज, ये क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में कि in which work of MULK RAJ ANAND Gandhi ji stated that untouchables, there is nothing like that untouchables, कि अनटचेबल्स जैसी कोई चीज नहीं है, rather they are children of God means Harijan. तो वहां पर उन्होंने कहा कि आज से तुम्हें लोग किस नाम से जानेंगे, चिल्ड्रन ऑफ गॉड के नाम से जानेंगे। चिल्ड्रन ऑफ गॉड मतलब बच्चे किसके, भगवान के। And God stands for Hari, God का मतलब क्या है, हरि है। And children, children stands for जन, तो it means हरिजन। आज से तुम्हारी एक नई पहचान होगी, एक अलग पहचान होगी, और वो क्या होगी, वो होगी हरिजन के नाम से आपकी एक अलग पहचान होगी। तो ये बात किसने कही दोस्तों, ये बात गांधी जी ने कही। किस वर्क में कही, अनटचेबल वर्क में गांधी जी ने इस बात को कहा।
तो इस प्रकार की पिक्चर, इस प्रकार की सोसाइटी यहां पर हमें देखने को मिलती है। कहां? MULK RAJ ANAND के वर्क में हमें इस प्रकार की एक पिक्चर देखने को मिलती है। द ग्लिम्स ऑफ सोसाइटी हम कह सकते हैं, specially deals with social evils. अब इसके बाद हम बात करेंगे कि ये जो MULK RAJ ANAND थे किससे ज्यादा प्रभावित थे, किससे प्रभावित होकर हम ये कह सकते हैं कि इन्होंने जो राइटिंग फील्ड में अपना एक जोन लिया वो किससे प्रभावित होकर लिया। तो ये जो अनटचेबल था दोस्तों, अनटचेबल को जो इन्होंने लिखा, तो अनटचेबल को लिखने से पहले ये राइटिंग स्किल से प्रभावित हुए थे दो लोगों की। अब वो दो लोग कौन-कौन से थे? The one was Mahatma Gandhi. एक तो थे हमारे महात्मा गांधी जो मोहनदास करमचंद गांधी की बात करते हैं, और दूसरे थे जेम्स जॉयस। जेम्स जॉयस और महात्मा गांधी के वर्क से, या फिर ये कह लीजिए कि under the writing skills he was influenced with the writing skills of Mahatma Gandhi and James Joyce. तो जेम्स जॉयस और महात्मा गांधी के राइटिंग स्किल्स से बहुत ज्यादा ये इंप्रेस थे, ठीक है ना, बहुत ज्यादा इंप्रेस थे। तो उससे इंप्रेस होकर इन्होंने ये वर्क लिखा जिसका नाम था अनटचेबल, ठीक है ना। इतना क्लियर हो गया होगा, जो अनटचेबल है किससे प्रभावित होकर लिखा? जेम्स जॉयस और महात्मा गांधी से इन्होंने प्रभावित होकर ये वर्क लिखा जिसका नाम था अनटचेबल। तो ये उससे प्रभावित होकर लिखा गया। अब दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं कि एक अमेरिकन जो राइटर हैं हमारे, जिनका नाम है अर्नेस्ट हेमिंगवे, अमेरिकन राइटर हैं अर्नेस्ट हेमिंगवे। MULK RAJ ANAND की इनसे मुलाकात हुई थी अर्नेस्ट हेमिंगवे से। और ये क्वेश्चन ऐसे नहीं आता, क्वेश्चन ये आता है कि MULK RAJ ANAND ऐसे कौन से ENGLISH राइटर से मिले थे जिन्होंने सुसाइड कर लिया था, हु कमिटेड सुसाइड। तो और एक चीज और दोस्तों, मेरी एक वीडियो भी है और ये वीडियो मैंने मतलब ओपन ही डली हुई है यूट्यूब पर ही, तो उसमें मैंने आपके ऐसे हिस्ट्री जो लिटरेरी लेजेंड्स हैं, जो lit-, ENGLISH LITERATURE के ऐसे राइटर्स हैं, उनके नेम मेंशन किए हैं जिन्होंने सुसाइड किया था। तो आप एक बार उस वीडियो को भी देखें अपनी मतलब नॉलेज के लिए। अगर जो आप आगे मतलब कोई नेट वगैरह की आप भी तैयारी कर रहे हैं तो आप उस वीडियो को भी जरूर देखिए, तो उससे भी आपको एक बहुत अच्छा मतलब एक नॉलेज मिलेगी कि ऐसे राइटर्स जिन्होंने ENGLISH LITERATURE के वो राइटर्स जिन्होंने सुसाइड किया, तो उनकी भी एक स्पेशल वीडियो मैंने बनाई हुई है, एक डिफरेंट वीडियो है, डिफरेंट टाइप की हम कह सकते हैं, तो उसको भी देखिए। तो अर्नेस्ट हेमिंगवे दोस्तों वो एक ऐसे राइटर्स थे, एक ऐसे राइटर थे जिन्होंने क्या किया था, हु कमिटेड सुसाइड, जिन्होंने सुसाइड किया था। तो वो कौन थे दोस्तों? अर्नेस्ट हेमिंगवे थे वो राइटर जिन्होंने सुसाइड किया था। अब इसके बाद दोस्तों MULK RAJ ANAND के एक वर्क है जो पिकारेस्क्यू है।
अब ये क्वेश्चन आता है कि which of the following is the picaresque novel, इनमें से कौन सा पिकारेस्क नॉवेल है? हम अनटचेबल को ले लेते हैं, कुली ले लेते हैं, बोथ ऑफ दीज ले लेते हैं, नन ऑफ दीज ले लेते हैं कि अनटचेबल है, कुली है, दोनों है या इनमें से कोई भी नहीं है। तो ये क्वेश्चन अगर जो आपका आ जाए तो आपका आंसर क्या होगा? Your answer will be Coolie. आपका आंसर क्या होगा? कुली आपका आंसर होगा। अब एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में जब पिकारेस्क बताया तब बताया था कि पिकारेस्क क्या होता है। पिकारेस्क नॉवेल की अगर जो हम बात करें तो पिकारेस्क क्या होता है, किसको पिकारेस्क कहा जाता है, what is picaresque, क्या होता है ये पिकारेस्क? तो आपको याद रखना होगा दोस्तों, picaresque word comes from Spanish word picaro. Picaresque शब्द कहां से आया? पिकारेस्क शब्द की उत्पत्ति हुई स्पेन भाषा के शब्द पिकारो से। कहां से पिकारेस्क बना? पिकारेस्क बना स्पेनिश वर्ड पिकारो। ये स्पेनिश वर्ड पिकारो से आया। और पिकारो का मतलब क्या होता है? पिकारो का मतलब होता है रोग और नेव ऑफ सोसाइटी, समाज का सताया हुआ व्यक्ति। समाज का सताया हुआ व्यक्ति कहलाता है पिकारो। अब दोस्तों ये पिकारो कौन होता है? पिकारो एक चोर हो सकता है, पिकारो कोई रोबर हो सकता है, पिकारो इसके अलावा कोई क्रिमिनल एक्टिविटी का बंदा हो सकता है, कोई मर्डरर हो सकता है, किलर हो सकता है, तो वो पिकारो हो सकता है। लेकिन क्या एक गरीब वर्ग का व्यक्ति पिकारो हो सकता है जिसने कोई क्राइम, क्राइम ही ना किया हो? बिल्कुल हो सकता है। तो जो समाज का सताया हुआ व्यक्ति है, ऐसा व्यक्ति who is exploited in the society, एक ऐसा व्यक्ति जिसको समाज में शोषण जिसका किया जाता है दोस्तों, वो होता है पिकारो। उसको पिकारो कहा जाता है, उसको हम पिकारो बोलते हैं, ठीक है, जो कि समाज का सताया हुआ व्यक्ति होता है, जिसको समाज में जिसका शोषण किया जाता है, उसको पिकारो के नाम से जाना जाता है। अब इसमें पिकारो की बात करें तो यहां पर हमारा एक जो कुली है, कुली उपन्यास है इनका, कुली में जो कुली नॉवेल है, कुली में इसका मुख्य जो कैरेक्टर है वो है मुन्नू। किसका मतलब जो इसका मुख्य किरदार है, जो प्रोटागोनिस्ट है इस कहानी का, वो मुन्नू है, एक चौदह साल का लड़का मुन्नू। और इसके अलावा पिकारेस्क में क्या होता है दोस्तों, जो हीरो है, hero travels from one place to another place and generally wherever he visits he is exploited there and at last we come to know that he dies away. उसकी मृत्यु हो जाती है, जो हीरो होता है उसकी मृत्यु हो जाती है, हीरो मर जाता है, अंततः उसको मृत्यु मिलती है। तो कुली में ही ऐसा, कुली में भी हमें ऐसा देखने को मिलता है। कुली में क्या होता है कि जो हीरो है यानी कि मुन्नू का कैरेक्टर जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर मतलब जाता है और जहां भी जाता है उसका शोषण होता है। फॉर एग्जाम्पल वो बिलासपुर में था, बिलासपुर में वो किसके साथ था? अपने चाचा, जो इनके चाचा दयाराम और चाची गुजरी के साथ था। और चाचा दयाराम के अंदर बिल्कुल दया नहीं और चाची गुजरी जो थी वो मान लो कि गई गुजरी थी, इस प्रकार के मतलब वो थे। लेकिन वहां पर ये इनकी पिटाई वगैरह भी करते थे मुन्नू की, और चाची तो ज़्यादा ही करती थी, लेकिन उसके बाद वो प्यार भी कर देती थी मुन्नू को। लेकिन अब उनको लगा क्योंकि मुन्नू के माँ बाप जो थे वो मर चुके थे। अब ये क्वेश्चन बनता है कि मुन्नू के माँ बाप कैसे मरे थे, तो आपका आंसर होगा दे कमिटेड सुसाइड। उन्होंने सुसाइड कर लिया था क्योंकि वो लोन को चुका नहीं पा रहे थे, उन्होंने कुछ पैसा लिया था उधार, उसको वो चुका नहीं पा रहे थे, तो इस वजह से उन्होंने सुसाइड कर लिया था। अब मुन्नू जो है वो अपने चाचा चाची के पास रह रहा था, लेकिन उनको वो बर्डन लगने लगता है, स्पेशली चाची को। वो कहता है कि, कि अब ये मुन्नू इतना बड़ा हो रहा है कि दो वक्त की रोटी तो कमाएगा, बाहर जाएगा तो इसको बाहर भेजो। अब दयाराम को अपने प्रोफेशन पर बड़ा गर्व था क्योंकि वो पास ही के एक कस्बे श्यामनगर में का इंपीरियल बैंक था, Imperial Bank of India branch Shyamnagar, वहां पर वो एक चपरासी की जॉब करते थे और उनको अपने चपरासी होने पर बड़ा घमंड था। तो वो मुन्नू को क्या कहते हैं, कहते हैं कि मुन्नू को मैं अपने यहां पर लगा दूंगा, मेरे यहां पर है, ठीक है ना, बाबू नाथूराम, तो मैं नाथूराम जी के यहां पर लगा दूंगा। नाथूराम वहां पर जो थे वो क्लर्क थे उसी उसमें, तो नाथूराम के यहाँ पर मैं इनको अपॉइंट करवा दूंगा क्योंकि उनकी बीबी जो उत्तम कौर हैं, जो वास्तव में उत्तम थी ही नहीं, तो बीबी उत्तम कौर को एक नौकर की आवश्यकता थी, तो वो कहते हैं कि मैं इनको वहां पर ले, इसको मुन्नू को वहां पर ले जाऊंगा। अब मुन्नू जाता है और मुन्नू को पैदल पैदल घसीटा जाता है। मुन्नू सोच रहा था कि आज वो गाड़ी से जाएगा या तांगे वगैरह से, मतलब जो भी कार्ट वगैरह अवेलेबल थी तो उससे जाएगा, लेकिन नहीं, मुन्नू को पैदल ले जाया जाता है। नाथूराम जो कि एक नंबर के हैंड पैक्ड हैं, नाथूराम का कैरेक्टर कैसा है, हैंड पैक्ड है। हैंड पैक्ड मतलब यानी कि पूरे जोरू के गुलाम हम कह सकते हैं, इस प्रकार का कैरेक्टर नाथूराम का है। तो जो नाथूराम है वो कहते हैं कि बीबी उत्तम कौर से पूछते हैं और बीबी उत्तम कौर के पास इसको ले जाओ मुन्नू को। मुन्नू बीबी उत्तम कौर के पास चला जाता है, बीबी उत्तम कौर को मुन्नू पसंद आ जाता है, कहने का मतलब वो उसको अपने यहाँ पर नौकरी पर रख लेती है और बहुत सारा काम मुन्नू से कराया जाता है घर में और कहती हैं कि काम तो कुछ भी नहीं है हमारे यहाँ पर। वो उससे कपड़े धुलवाती हैं, उससे सारी सफाई करवाती हैं और उससे बर्तन साफ करवाती हैं, बाजार का सामान उससे मंगवाती हैं, सब कुछ मुन्नू करता है। मुन्नू को रहने के लिए एक छोटी सी जगह दे दी जाती है जो कि जीने के नीचे का हिस्सा होता है, एक ऐसी जगह मुन्नू को रहने के लिए दे दी जाती है। और मुन्नू बेचारा बड़ा परेशान होता है क्योंकि मुन्नू को खाने के लिए भी बासी भोजन सर्व किया जाता है, जो रोटेड और स्टेल फूड होता है वो मुन्नू को दिया जाता है। मुन्नू ने नहीं सोचा था कि ऐसी कंडीशन वहां पर होगी, लेकिन फिर भी मुन्नू जो है अपना काम कर रहा था। और उधर एक दिन डब्ल्यू पी इंग्लैंड जो कि एक अंग्रेज होते हैं, उनका वहां पर आना होता है वो इनके घर पर, नाथूराम के घर पर। मुन्नू बड़ा एक्साइटेड हो जाता है कि आज वो पहली बार अंग्रेज को देखेगा। और जब वो वहां पर जो चाइनीज़ क्रॉकरी में वो नाश्ता लेकर जा रहा होता है, चाय लेकर जा रहा होता है, तो वो सारी की सारी चाय जो है वो उस डब्ल्यू पी इंग्लैंड यानी कि उस अंग्रेज के ऊपर बिखर जाती है, क्योंकि मुन्नू ने पहले कभी अंग्रेज को नहीं देखा था तो वो नर्वस फील हो जा करता है और वो सब कुछ उस पर बिखर जाता है। डब्ल्यू पी इंग्लैंड गुस्सा हो जाते हैं और वो वहां से चले जाते हैं, लेकिन उसी बीच में मुन्नू को बहुत बुरी तरह से पीटा जाता है बीबी उत्तम कौर के द्वारा। लेकिन घर में एक व्यक्ति है जिनका नाम है प्रेम बाबू, वो मुन्नू को जो है एक तरह से सांत्वना देते हैं। तो पहला केस ये होता है, दूसरा केस ये होता है यहाँ पर कि वो घर में बाहर की तरफ जो है ना कुंडी लग जाती है और ये बीबी उत्तम कौर ये भी अपने कमरे को बंद कर लेती हैं। अब रात के समय क्या हुआ, मुन्नू बड़ा परेशान और टॉयलेट घर से बाहर था, तो हम कह सकते हैं कि जो बाहर का जो इलाका था गेट के बाहर साइड में टॉयलेट था तो और गेट अंदर से बंद हो जाता था। अब मुन्नू को लगा कि वो कैसे करेगा, मतलब उसके पेट में हलचल होने लगी, परेशानी होने लगी। और जब वो परेशानी उसके पेट में हो रही थी तो मुन्नू को लगा कि अब वो किस प्रकार से इस चीज़ों को एडजस्ट करेगा। तो अब बड़ा परेशान, उसको लगा बीबी उत्तम कौर को अगर जो मैंने बताया इस बात को तो मामला कहीं बिगड़ ना जाए, तो उसको ये बात का डर था। तो उसने क्या किया कि उसने वहीं पर जो खुला स्थान था, मतलब घर में ही अंदर ही किचन के पास ही उसने उस डर्ट को वहां पर फैला दिया। अब सुबह सुबह बीबी उत्तम कौर को वो चीज़ पता चली। अब बीबी उत्तम कौर ने मुन्नू की बहुत पिटाई करी, लेकिन इस बार भी प्रेम बाबू ने उसको संभाल लिया। अब इसके बाद क्या हुआ दोस्तों, इसके बाद में एक और एपिसोड हुआ। घर में दो लड़कियां थी, लीला और शीला। शीला बड़ी लड़की थी नाथुराम और उत्तम कौर की। एक दिन ये लोग मंकी डांस कर रहे थे। मंकी डांस मतलब कि जो ऐसे ही बच्चे आपस में खेलते रहते हैं, तो इस प्रकार का मंकी डांस वो कर रहे थे, मतलब कूद रहे थे, कहते हैं ना नाच न जाने आंगन टेढ़ा, तो वही सिचुएशन है। आपने ऐसा डांस देखा होगा अक्सर कि जब कोई मैरिज होती है तो मैरिज में आपने ऐसे लोग देखे होंगे जो ऐसे ही इधर उधर हाथ पैर फेंकते हैं, उन पे डांस वांस नहीं आता, बट वो जब डांस करते हैं तो वो सबको हटा देते हैं, इस प्रकार से करते हैं। This is called monkey dance, वो कहलाता है मंकी डांस। तो मुन्नू भी एक्साइटेड था, मुन्नू उस दिन मंकी डांस कर रहा था और मंकी डांस करते करते इतना एक्साइटेड हो जाता है कि वो जो बड़ी बेटी होती है शीला, शीला के गाल पर काट लेता है। अब मुन्नू पर एक गलत आरोप मंड दिया जाता है कि उसने क्या किया, उसने मोलेस्ट करने की कोशिश की है शीला को, बट बल्कि मुन्नू का कोई ऐसा इंटेंशन था ही नहीं और मुन्नू को तो इस बारे में कुछ पता भी नहीं था। अब मुन्नू बड़ा परेशान होता है कि वो क्या करे, उसकी पिटाई भी होती है। अब मुन्नू ने सोच लिया कि अब वो वहां से चला जाएगा और एक दिन वो घर छोड़कर चला जाता है। अब दोस्तों मुन्नू आगे कहाँ जाता है, मुन्नू आगे जाता है दौलतपुर जाएगा, फिर दौलतपुर से जो है फिर मुंबई जाएगा मुन्नू, और फिर उसके बाद में मुन्नू कहाँ जाएगा, उसके बाद में मुन्नू शिमला जाएगा। तो दोस्तों अगर जो आपको देखना है कि मुन्नू ने दौलतपुर में क्या किया, मुन्नू ने मुंबई में क्या किया और मुन्नू के साथ अब फाइनली शिमला में क्या हुआ। तो मेरी एक स्पेशल वीडियो है इस कहानी को लेकर, कुली को लेकर, जो कि मैंने ओपनली यूट्यूब पर डाली हुई है। तो आप उस वीडियो को प्रॉपरली आप सुन सकते हैं। आप Coolie by Dr.SGoswami type कीजिएगा, वहां पर आपको यूट्यूब पर वो वीडियो मिल जाएगी। तो उस कुली को आप पूरी कहानी सुनिए, आपको और अच्छी तरह ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो ये मैंने आपको बताया कि इनका ये पिकारेस्क नॉवल है। कैसा नॉवल है? पिकारेस्क नॉवल है। पिकारेस्क नॉवल है। कुली कैसा नॉवल है दोस्तों? कुली पिकारेस्क नॉवल है। और किसका पिकारेस्क नॉवल है? MULK RAJ ANAND का पिकारेस्क नॉवल है कुली। अब इसके बाद दोस्तों एक क्वेश्चन और बनता है, one of the most important question हम इसको कह सकते हैं कि आनंद ने, जो MULK RAJ ANAND थे, उन्होंने किस चीज को मतलब फाउंड, फाउंडेड किया था? तो आपका आंसर होगा प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन। ये प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन का फाउंडर कौन थे? प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन के फाउंडर कौन थे? तो your answer will be MULK RAJ ANAND। अब ये इन्होंने मतलब ये प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन जो बन-, इन्होंने बनाया था दोस्तों, एक एसोसिएशन बनाया था जिसका नाम था प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन। मैं लिख देता हूं, चलो। इनका जो ये वर्क था जो मैंने आपको बताया अभी, progressive writers association, progressive writers, writers association के फाउंडर कौन थे? तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा MULK RAJ ANAND। क्या आंसर होगा? MULK RAJ ANAND। MULK RAJ ANAND जो थे वो प्रोग्रेसिव राइटर्स के वो थे। और किसके गाइडेंस में, क्वेश्चन ये भी बनता है कि किसके गाइडेंस में, under whose guidance he founded progressive writers association, किसके गाइडेंस में MULK RAJ ANAND ने प्रोग्रेसिव एसोसिएशन को फाउंड किया था? तो आपका आंसर दोस्तों होगा Sajid Zaheer, Sajid Zaheer. Under the guidance of Sajid Zaheer he founded Progressive Writers Association. जो प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन था इनका, इन्होंने फाउंडेड किया था किसके अंडर में? सजिद जहीर के अंडर में, उनके इन्फ्लुएंस में इसको उन्होंने फाउंडेड किया था। अब ये जो MULK RAJ ANAND है दोस्तों, ये स्पेशली जो हमारा इंडियन ट्रेडिशंस हैं, इंडियन कल्चर्स हैं, इंडियन वैल्यूज़ हैं, उनको लेकर ये वर्क लिखते हैं। अब एक क्वेश्चन ये भी आता है कि barbers trade union, barbers trade union किसका वर्क है? दोस्तों बहुत फेमस वर्क है बार्बर्स ट्रेड यूनियन, MULK RAJ ANAND का एक वर्क है जिसमें उन्होंने एक ऐसी कंडीशन को दर्शाया कि किस प्रकार से एक व्यक्ति जिसको समाज में मतलब गांव में जो था इतना रेस्पेक्ट नहीं था, इतनी इज्जत नहीं थी, लेकिन जब वो शहर में आता है और अपना एक बार्बर की शॉप पर काम करता है, उसके बाद में वो एक उसका लीडर भी बन जाता है, तो कितना मतलब उसमें चेंज आता है, तो किस प्रकार से समाज में एक छोटे वर्ग के व्यक्ति का भी ग्रोथ हो सकता है, उस चीज को इसमें दर्शाया गया है बार्बर्स ट्रेड यूनियन। तो बार्बर्स ट्रेड यूनियन किसका वर्क है? आपका आंसर होगा MULK RAJ ANAND. किसका वर्क है? MULK RAJ ANAND का वर्क है बार्बर्स ट्रेड यूनियन। तो आपको इसको भी दिमाग में बिठा लेना है कि बार्बर्स ट्रेड यूनियन किसका वर्क है दोस्तों? बार्बर्स ट्रेड यूनियन वर्क है MULK RAJ ANAND का। I hope कि इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद हम बात करेंगे कि जो MULK RAJ ANAND, जो मुल्क, हमारे MULK RAJ ANAND हैं, और MULK RAJ ANAND जो थे वो किस राइटर से बहुत, सॉरी ये क्वेश्चन मैं आपसे ऑलरेडी डील मतलब डिस्कस कर चुका हूं कि किस राइटर से वो इन्फ्लुएंस थे, किससे इन्फ्लुएंस थे। दोस्तों महात्मा गांधी, फिर भी हम रिपीट कर देते हैं, महात्मा गांधी से बहुत ज्यादा वो इन्फ्लुएंस थे। और इसका एक चीज और मैं बताता हूं, Gandhi's young India, Gandhi's young India एक मैगजीन थी, ठीक है ना, गांधीज यंग इंडिया एक मैगजीन थी और उस मैगजीन के वर्क से प्रभावित होकर इन्होंने एक वर्क लिखा जिसका नाम था अनटचेबल। जैसे कि मैंने आपको बताया भी था कि गांधी जी से ये प्रभावित हुए थे, उनकी राइटिंग स्किल से, जेम्स जॉयस की राइटिंग स्किल से प्रभावित हुए, फिर उन्होंने अपना एक वर्क लिखा अनटचेबल। और स्पेशली जो मैंने अभी आपको बताया कि ये कौन सी मैगजीन थी, गांधीज यंग इंडिया, उससे इन्होंने प्रभावित होकर ये वर्क लिखा अनटचेबल। और गांधी जी को भी अपने अनटचेबल में जगह दी थी। जैसे कि आपको स्टोरी में भी अभी मैंने आपको आउटलाइन स्टोरी में थोड़ा सा बताया कि किस प्रकार से गांधी जी वहां पर आते हैं, ठीक है ना, वहां पर आते हैं और लोगों के बीच में जो है वो अपनी बात को रखते हैं, स्पेशली किसके बारे में, जो वहां के जो बार्बर्स पीपल, सॉरी, जो वहां के अनटचेबल्स थे उनके बारे में कि किस प्रकार से वहां पर उनके साथ शोषण किया जाता था, समाज में उनको एक तरह से मेंटली एक्सप्लॉयटेशन हम बोल सकते हैं वो किया जाता था, उनको हीन भावना का शिकार होना पड़ता था, उसके बारे में ये बताते हैं।
अब जो MULK RAJ ANAND की हम बात करते हैं दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया MULK RAJ ANAND जो है इनकी तुलना किस किस से की जाती है बताइए मुझे। सॉरी मैं लाइव सोच गया दोस्तों कि MULK RAJ ANAND की तुलना मैं ही बता देता हूं कि मतलब जो इनके कंटेम्प्रेरीज हैं जैसे कि आर के नारायण हैं, राजा राव से, ठीक है, अहमद अली हैं और हमारे MULK RAJ ANAND तो आते ही हैं, तो इनसे इनकी जो है कंपैरिजन इनकी की जाती है। तो MULK RAJ ANAND, राजा राव, आर के नारायण, अहमद अली, ये बहुत बहुत ज़्यादा एक इनको हम ये कह सकते हैं कि एक ऐसे राइटर्स थे, ऐसे नॉवलिस्ट थे जिन्होंने सामाजिक मुद्दों पर लिखा था, जिन्होंने समाज के जो ये रियलिस्टिक इश्यूज थे उनको दर्शाया था। अब इसके बाद दोस्तों एक वर्क आता है a lament on the death of the masters of arts. A lament on the death of masters of art, ये किसका वर्क है? ये वर्क आता है दोस्तों a lament on the death of masters of arts, ये किसका वर्क है? This is the work of MULK RAJ ANAND. किसका वर्क है दोस्तों ये? ये MULK RAJ ANAND का वर्क है। इतना ध्यान रख लेना कि ये जो वर्क है कौन सा work? A lament on the death of masters of arts, a lament on the death of masters of arts, ये MULK RAJ ANAND का वर्क है। और इसके अलावा ये जो वर्क है इसकी थीम क्या है ये भी पूछा जाता है कि क्या थीम है इसकी, इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम है uselessness of British education in India, कि जो ब्रिटिश एजुकेशन थी इंडिया में उसकी यूजलेसनेस, ये कहीं ना कहीं इंपैक्ट थे गांधी जी के विचारों से। गांधी जी क्या कहते थे? गांधी जी, जब आप गांधी जी के आप पढ़ेंगे, गांधी जी के वर्क को पढ़ेंगे तो उन्होंने एजुकेशन सिस्टम के बारे में कहा है। अपने वर्क एजुकेशन में गांधी जी क्या कहते हैं, जब वो हिंद स्वराज का एक चैप्टर आता है एजुकेशन, उसमें गांधी जी ये बोलते हैं कि जो शिक्षा है, जो अंग्रेजी शिक्षा है, जो अंग्रेजों की शिक्षा है, वो हमारे लिए कोई फायदेमंद नहीं है। हमें तो जिस प्रकार से हम विदेशी चीज़ों का हम बहिष्कार कर रहे हैं उसी प्रकार से हमें इसका भी बहिष्कार करना चाहिए, अंग्रेजी का भी बहिष्कार करना चाहिए, क्योंकि अंग्रेजी किसी काम की नहीं है और ये क्या कर रही है, हमें खोखला कर रही है, क्योंकि ये वेस्टर्निज्म पर आधारित है और जो ये भाषा है ये हम लोगों को अंदर से खोखला बना रही है। तो वो इस प्रकार से वो गांधी जी कहते हैं कि हमें इस चीज का खंडन करना चाहिए। तो ये ऐसे ही a lament on the death of masters of arts में MULK RAJ ANAND ने क्या किया है, MULK RAJ ANAND ने यहां पर एक तरह से कंडम किया है। किस चीज को कंडम किया है? जो यूजलेसनेस है of British education in India, जो ब्रिटिश एजुकेशन है इंडिया में उसकी यूजलेसनेस को यहां पर दर्शाया गया है, ठीक है ना, दर्शाया गया है। और इसके बाद दोस्तों एक इनका वर्क आता है the women and the cow. जो इनका वर्क है एक MULK RAJ ANAND का the women and the cow. तो ये जो वर्क है the women and the cow, इसमें जो MULK RAJ ANAND हैं ये कहां से मतलब इंपैक्ट है, किस चीज से इंपैक्ट है, वो आपको मतलब माइंड में बिठाना है। तो वुमेन एंड द काउ में जो ये कहीं ना कहीं ये जुड़े हुए हैं किससे, एपिक से जुड़े हुए हैं। और हमारे कौन से एपिक, द रामायणा, जो हिंदू का फेमस ग्रंथ है रामायण, उससे इसमें एपिक में जुड़े हुए हैं। तो the women and the cow जो है MULK RAJ ANAND का, तो उसमें इससे जुड़े हुए हैं। और इसमें कहीं ना जो, अ, रामायण का एक किरदार आता है सीता का, और इसमें किरदार आता है गौरी का। याद रखना कि the women and the cow में कौन सा किरदार आता है, गौरी का किरदार आता है। गौरी की कंपैरिजन किससे की गई है, या फिर गौरी सिंबलाइजेस सीता, इतना याद रख सकते हैं। गौरी किसका प्रतीक है, गौरी सीता का प्रतीक है। और the women and the cow कहां से मतलब इंस्पायर्ड है, किस वर्क से, तो आपका आंसर होगा रामायण से इंस्पायर्ड है। और रामायण आप जानते ही हैं कि रामायण हमारा हिंदुओं का एक महाकाव्य है, महान ग्रंथ है, धार्मिक ग्रंथ है, तो उससे प्रभावित है इनका ये वर्क। अब इसके बाद दोस्तों यहां पर एक वो वर्क आता है इनका, MULK RAJ ANAND का एक और वर्क आता है कि अक्रॉस दी बैकवाटर्स। ये जो वर्क है MULK RAJ ANAND का, इसमें एक किरदार आता है दोस्तों। ये पूछ लिया जाता है कि किसका किरदार है। अब ये किरदार कौन सा है, किरदार का नाम है लाल सिंह। लाल सिंह जो है किस वर्क में हमें देखने को मिलता है? Your answer will be across the backwaters, that is the famous work of MULK RAJ ANAND, and there we find a famous character Lal Singh. वहां पर हमें फेमस कैरेक्टर देखने को मिलता है लाल सिंह का। दोस्तों उम्मीद है कि चीजें क्लियर हो रही होंगी, पॉइंट्स आपके बन रहे होंगे, और अगर जो आपको वास्तव में समझ में आ रहा है, आपको क्लास अच्छी लग रही है, दोस्तों हम जल्दी जल्दी बढ़ेंगे, काफी कुछ क्लियर करेंगे। तो इस तरह से आपकी तैयारी जो है बहुत प्रॉपर अब होने वाली है। अब चिंता आप छोड़ दीजिए, क्योंकि अब आपकी चिंता को मैंने यहां पर पूरी तरह से एक स्ट्रेटेजी के साथ कराना चालू कर दिया है। अब आपकी जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल दूर होने वाली है। तो यहां पर, अ, just give me one minute guys, just give me one minute. कौन है?
तो दोस्तों सॉरी फॉर that, अब स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद एक कैरेक्टर आता है मिसेस मैनवेरिंग का। लाल सिंह का कैरेक्टर आपने देखा across the black waters, back waters में ये लाल सिंह का कैरेक्टर आया। इसके साथ एक कैरेक्टर आता है मिसेस मैनवेरिंग का। अब ये मिसेस मैनवेरिंग का कैरेक्टर हमें कहां देखने को मिलता है, कौन से वर्क में हमें ये कैरेक्टर देखने को मिलता है? तो दोस्तों your answer will be Coolie. तो आपका आंसर क्या होगा? कुली में आपका आंसर होगा मिसेस मैनवेरिंग, जो कि एक एंग्लो इंडियन लेडी है, एंग्लो इंडियन लेडी है, और वो भी मुनि को फिजिकली और सेक्सुअली वो एक्सप्लॉइट करती है, मुन्नू का, अ, जो है वो शोषण करती हैं। तो मिसेस मैनवेरिंग का कैरेक्टर कहां देखने को मिलता है? मिसेस मैनवेरिंग का कैरेक्टर हमें देखने को मिलता है कौन से वर्क में? कुली में हमें मिसेस मैनवेरिंग का वो क-, अ, कैरेक्टर हमें देखने को मिलता है। इसके बाद दोस्तों इनका एक फेमस कैरेक्टर और है जिसका नाम है गंगू। क्या नाम है? गंगू। याद रखिए इनको नाम को, लाल सिंह को याद रखिए, मिसेस मैनवेरिंग को याद रखिए, बाखा को याद रखिए, राखा को याद रखिए, ठीक है, हव-, अ, हवलदार चरत सिंह को याद रखिए, कर्नल हचिनसन को आप याद रखिए, इसके साथ साथ गंगू को आप याद रखिए। तो गंगू का जो कैरेक्टर है, गौरी को आप याद रखिए। तो गंगू का जो कैरेक्टर है, गंगू का कैरेक्टर हमें किसमें देखने को मिलता है? इनका फेमस एक वर्क है दोस्तों, two leaves and a bud. Two leaves and a bud, ये this is one of the most prominent work by MULK RAJ ANAND. ये MULK RAJ ANAND का बहुत ही बहुत प्रोमिनेंट वर्क है। तो two leaves and, and a bud, तो two leaves and a bud में गंगू का किरदार हमें देखने को मिलता है। तो the character of Gangu appears in two leaves and a bud. Two leaves and a bud में ये कैरेक्टर आता है गंगू। कैरेक्टर का नाम क्या है?
गंगू और वर्क का नाम है two leaves and a bird. Two leaves and a bird में कैरेक्टर आता है गंगू। मिसेस मेनवेरिंग का कैरेक्टर कहां आता है? कुली में आता है। लाल सिंह का कैरेक्टर अक्रॉस द बैकवाटर्स में आता है, जो लाल सिंह का कैरेक्टर है। इसके बाद दोस्तों इनका एक कैरेक्टर आता है अनंता। अनंता का कैरेक्टर हमें कहां देखने को मिलता है? In which work of MULK RAJ ANAND we find the character of Ananta. तो अनंता का कैरेक्टर हमें MULK RAJ ANAND के कौन से वर्क में देखने को मिलता है? तो आपका जो आंसर होगा वो होगा the big heart. In which work we find the character of Ananta. Ananta का कैरेक्टर हमें किस वर्क में देखने को मिलता है? आंसर क्या होगा दोस्तों आपका? आंसर होगा द बिग हार्ट। अनंता ये कैरेक्टर है one of the famous characters in the work of MULK RAJ ANAND. So which work? The big heart. The big heart में ये अनंता का कैरेक्टर हमें देखने को मिलता है। तो दोस्तों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। तो आज PGT का मैंने आपको MULK RAJ ANAND के बारे में कराया। अभी MULK RAJ ANAND की सीरीज अभी चलनी है दोस्तों, एक दो दिन और लगेंगे MULK RAJ ANAND में, तो इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना नेक्स्ट राइटर। लेकिन पहले हमें तैयार करना है MULK RAJ ANAND को, क्योंकि अभी इनके कुछ वर्क्स डिस्कस करने हैं, कुछ अभी और भी बातें हैं MULK RAJ ANAND को लेकर जो आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। तो बाकी का जो पोर्शन है वो हम कल करेंगे, आज के लिए इतना ही रखते हैं। बाकी TGT की जो वीडियोस हैं वो आपको उसी सीक्वेंस में जैसे आपको मिल रही थी वो मिलती रहेंगी if you are enrolled for that batch. So दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you very much. Yours Dr.SGoswamiclasses.